नमस्कार, वेल्कम बैक टू माय चैनल, दिवाली आ रही है, और दिवाली पे अगर मिठाई ना हो, तो मज़ा ही क्या, है ना? और अगर वो मिठाई, घर की बनी, अपने हाथों से बनी मिठाई हो, तो उसे खाने और खिलाने दोनों का मज़ा बढ़ जाता है, है ना? लेकिन मैं जानती हूँ कि कई ऐसी working women है, चाहे वो mothers हो, चाहे ऐसे ही single girls हो, लेकिन जो working ladies है, वो चाहा कर भी कई बार सिर्फ समय की कमी के कारण मिठाई घर पे नहीं बना बाते हैं, और हम सोचते हैं ना कि जब महमान आए और अपने हाथ से बनी मिठाई खिलाए और वो कहें कि वा, मज़ा आगया, दिल कितना खुश होता है, तो समय की कमी को क्यों आणे आने दे, आज एक ऐसी ही recipe लेकर आईगी, जिससे आप चाहे कितना भी कमबक्यों ना हो आपके पास, आप फटा-फट बना सकेंगे, और वो होगी भी बहुत tasty, और I'm sure कि आपको तारीफ भी मि है मावा, पिसी शकर, नार्यल का भूरा, और जमाने के टाइम पर थोड़ा सा घी, है ना बहुत कम सामगी, इसलिए तो टाइम भी कम लगता है, चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम नार्यल का भूरा ड्राय रोस्ट कर लेंगे 30 से 40 सेकंड के लिए, ताकि जो एक हल हमने कच्चा मावा लिया है, उसे थोड़ी देर हम पूनेंगे, मावे में धेर सारा घी होता है, इसलिए कोई घी डालने की जुरूरत नहीं है, दो से तीन मिनिट तक हम पूनेंगे, तो मावा पून गया है, आप देख सकते हैं, इसका कलर भी चेंज हो गया है, अब हम इस ध्यान रहें, मावे को हमें पूरी तरह सिठंडा नहीं करना है, हल्का गरम रहने देना है, ताकि हम बर्फी को आसानी से सैट कर सके अब बस इसे हमने प्लेट में सेट तो कर दिया है, पर बर्फी बनने के लिए इसे अच्छी तरह से सेट होना जरूरी है, तो आदा घंटा वेट करेंगे, आदे घंटे मेंगे, बिल्कुल तयार होगी, ताकि हम इसे पर्फी का शेट दे सके है, तो आदा गंटा हो गया है और यह अच्छी तरह से सैट हो गया है, इस आदे गंटे में आप जो काम करना चाहिए कर सकते हैं, आपको इसके सैट होने का वेट करने की जरूरत नहीं है, हमने समयरा को हमबग ख़तम कर लिए, चलिए अब इसे काट के बर्फी का शेट दे देते है, ड़ी समयरा हमारी नार्गिल की पर्फी तो तयार है, आप किस बात का एकजार कर रहे हैं, दिवाली बस आही गई है, जल्दी से बना लीजे, समयरा, टेस्ट करें नाइस, समयरा को पसंद आगई, अब हम चाहते हैं, और समयरा के नानानानी को ठेस करवाते हैं, आप अपनी पर्फी बनाइए, सी यू सूल झाल